Welcome back clean news. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप यूपी के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आज का लाइक एम 3000 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड जल्द जारी करेगा सब इंस्पेक्टर परीक्षा की उत्तर कुंजी। uttar pradesh पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की ओर से यूपी पुलिस एसआई और पीएसी प्लाटून कमांडर के 9,534 पदों पर भर्ती के लिए हुई लिखित परीक्षा के आंसर की जल्द जारी की जाएगी। इस संबंध में यूपीपी बीपीपी की वेबसाइट पर भर्ती बोर्ड ने नोटिस भी जारी कर चुका है। उम्मीद है कि अगले 2 से 3 दिन में यूपी पुलिस एसआई परीक्षा 2021 की उत्तर कुंजी जारी कर दी जाएगी। यूपी पुलिस एसआई परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थी आंसर की जारी होते ही पुलिस भर्ती बोर्ड की वेबसाइट यूपीपी बीपीपी डॉट गॉव डॉट इन पर डाउनलोड कर सकेंगे। पीएम मोदी 7 को करेंगे गोरखपुर खाद कारखाने का लोकार्पण, यूरिया के साथ पूर्वांचल में खुलेगी रोजगार की राह। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 7 दिसंबर को गोरखपुर खाद कारखाने का लोकार्पण करेंगे। इस बीच मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लोकार्पण समारोह को लेकर चल रही तैयारियों का निरीक्षण करने पहुंचे। उन्होंने हिंदुस्तान उर्वरक रसायन लिमिटेड में यूरिया उत्पादन के सफल ट्रायल के लिए अधिकारियों को शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि ये खाद कारखाना uttar pradesh के विकास की नई कहानी लिखेगा। इसके पूर्व उन्होंने केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर संग खाद कारखाने का हवाई सर्वेक्षण भी किया था। गांव के चौकीदार बने ग्राम प्रहरी, मानदेय सुरक्षा ट्रेनिंग सहित कई सिफारिशें। uttar pradesh राज्य विधिक प्राधिकरण ने गांव के चौकीदार का नामकरण ग्राम प्रहरी करते हुए उनकी शैक्षिक योग्यता, शारीरिक दक्षता तय करने के साथ उन्हें समुचित मानदेय दिए जाने और समय-समय पर गांव की सुरक्षा व्यवस्था के बाबत प्रशिक्षित किए जाने की संस्तुति की। विधि आयोग ने प्रदेश सरकार के निर्देश पर जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और पश्चिम बंगाल आदि राज्यों में गांव के चौकीदार के लिए बनी व्यवस्था का अध्ययन करने के बाद इस बारे में uttar pradesh सरकार को अपनी संस्तुतियां दी हैं। मेडिकल कॉलेजेस के कर्मियों को इसी माह मिलेगा प्रशासन का तोहफा, मांगी गई डिटेल। राज्य सरकार प्रदेश के मेडिकल कॉलेजेस में तैनात चिकित्सकों और कर्मचारियों को इसी माह पदोन्नति का तोहफा देने की तैयारी में है। प्रोन्नति का लाभ पाने वालों में नर्सिंग स्टाफ के अलावा तकनीकी, गैर तकनीकी सहित अन्य स्टाफ शामिल हैं। चिकित्सा शिक्षा महानिदेशालय ने सभी मेडिकल कॉलेजेस से प्रोन्नति की अर्हता रखने वाले सभी श्रेणियों के कर्मियों का ब्यौरा मांगा है। मेडिकल कॉलेजेस के कर्मचारियों को काफी समय से पदोन्नति नहीं मिली। अब चिकित्सा शिक्षा विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। हर संवर्ग के लोगों को इसमें शामिल किया गया। मेडिकल कॉलेजेस में असिस्टेंट प्रोफेसर्स की एसोसिएट प्रोफेसर पद पर और एसोसिएट प्रोफेसर्स को प्रोफेसर पद पर प्रोन्नत किया जाना है। यूपी में माफ होगा बिजली का बिल। uttar pradesh सरकार की इन सभी योजनाओं का लाभ लेने के लिए यूपी बिजली बिल माफी योजना 2021 के तहत अंतिम तक सभी का बिजली बिल माफ किया जाएगा। अगर आप भी uttar pradesh के नागरिक हैं और आप भी uttar pradesh के रहने वाले हैं और इस यूपी बिजली बिल माफी योजना का लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं।
दुग्ध उत्पादकों के बनेंगे एक लाख साठ हजार रुपए तक के केसीसी। दुग्ध उत्पादन से जुड़े बिना जमीन वाले पशुपालकों के भी अब बिना गारंटी के किसान क्रेडिट कार्ड बनेंगे। इस क्रेडिट कार्ड पर किसान बैंकों से एक लाख साठ हजार रुपए तक का लोन ले सकते हैं। पशुओं के भरण पोषण के लिए ये पैसा दिया जाएगा। लोन का पैसा एक साल के अंदर जमा करने पर ब्याज में सब्सिडी दी जाएगी। किसानों की आय बढ़ाने के लिए दुग्ध उत्पादन को बढ़ावा दिया जा रहा है। पिछले साल केंद्र सरकार ने आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत पशुपालन को भी शामिल किया है। यूपी बनेगा हथियार निर्माण का हब। अमेठी में जल्द लगेगी एके टू हंड्रेड थ्री राइफल्स की फैक्ट्री, सरकार ने दी मंजूरी। uttar pradesh को जल्दी हथियार निर्माण का केंद्र बनाने की तैयारी जोर शोर से चल रही है। इसी के तहत यहां अमेठी में जल्द ही रूसी असॉल्ट राइफल एके टू हंड्रेड थ्री बनाने की योजना को मंजूरी मिल गई। इससे रक्षा निर्माण के क्षेत्र में भारत को आत्मनिर्भर बनाने की कोशिशों के साथ ही राज्य में रोजगार के नए अवसर बनेंगे। सरकार से जुड़े सूत्रों ने शनिवार को ये जानकारी दी है। ये फैक्ट्री रूस के साथ साझेदारी में बनाई जाएगी, जो रक्षा क्षेत्र में दोनों देशों के बीच गहरी होती साझेदारी को दर्शाता है। यूपी में अगले दो दिन बारिश के आसार। uttar pradesh में मौसम कई बार पलटी मार रहा है, लेकिन मौसम विभाग ने आज रविवार और सोमवार को फिर बारिश की संभावना जताई। मौसम विभाग के अनुसार पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी के चलते मैदानी इलाकों में मौसम में बदलाव देखा जा रहा है। मौसम विभाग का कहना है कि बारिश के बाद अगले एक हफ्ते तक सुबह 400 से 1000 मीटर तक कोहरा छाया रह सकता है। इससे ठंड के साथ गलन बढ़ने की भी संभावना है। दो साल बाद रोडवेज की चार बस शुरू, दिल्ली यूपी जयपुर के लिए आज होगी रवाना। कोरोना के कारण की थी बंद। कोरोना में दो साल से बंद राजस्थान रोडवेज की चार बसों को आज रविवार सुबह पांच बजे से शुरू किया जाएगा। नई बसेस में दो बस दिल्ली, एक बस uttar pradesh के फर्रुखाबाद और एक बस जयपुर के लिए शुरू की गई है। पहली बस सुबह पांच बजे धौलपुर से दिल्ली के लिए रवाना होगी। दिल्ली पहुंचने के बाद सुबह साढ़े दस बजे दिल्ली से वापस धौलपुर आएगी। दिल्ली के लिए ही दूसरी बस दोपहर दो बजे रवाना होकर वापस रात नौ बजे धौलपुर पहुंचेगी। दो सौ सत्तावन प्रत्याशी नहीं लड़ पाएंगे यूपी विधानसभा चुनाव, आयोग ने किया अयोग्य घोषित। अगले साल होने जा रहे प्रदेश विधानसभा चुनाव राज्य के कुल दो सौ सत्तावन लोग नहीं लड़ सकेंगे। केंद्रीय चुनाव आयोग ने इन लोगों को चुनाव लड़ने के अयोग्य करार दिया। आयोग ने पिछले लोकसभा व विधानसभा चुनाव में इन लोगों के द्वारा चुनाव लड़ने और परिणाम आने के एक महीने बाद समय से और सही ढंग से अपने चुनावी खर्च का ब्यौरा आयोग को नहीं दिया। राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार इन दो सौ सत्तावन लोगों में से चौंतीस लोग दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव लड़े थे। बाकी दो सौ तेरह लोग दो हज़ार सत्रह में विधानसभा चुनाव के प्रत्याशी थे। बस एक कॉल पर घर पहुंच जाएंगे इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर और कारपेंटर। आम लोगों को अब electrician, plumber, carpenter, painter, beautician जैसे तमाम अन्य सेवाओं के लिए परेशान नहीं होना पड़ेगा। सेवायोजन विभाग के सेवा मित्र पोर्टल या सेवा मित्र ऐप डाउनलोड कर आप ऐसी ही सैकड़ों सेवाएं घर बैठे पा सकेंगे, वो भी उचित दरों व हुनरमंद कामगारों के द्वारा। सरकार ने इसके लिए सेवा मित्र सेवा शुरू कर दी है। प्रशिक्षण और सेवायोजन निदेशालय में शुक्रवार को श्रम व सेवायोजन मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने सेवा मित्र सेवा का शुभारंभ किया है। पोर्टल सेवा मित्र dot U P dot gov dot in व सेवा मित्र ऐप लॉन्च किया।
यूपी में फिर भाजपा की पूर्ण बहुमत वाली बनेगी सरकार। भारतीय जनता पार्टी के तेज तर्रार नेता और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने आगामी चुनाव के उपरांत यूपी में सत्ता परिवर्तन की अटकलों को सिरे से खारिज करते हुए दावा किया कि राज्य में एक बार फिर पूर्ण बहुमत से भाजपा की सरकार बनेगी। पत्रकारों से वार्ता करते हुए भाजपा नेता उमा ने कहा कि यूपी बदल गया है, यहाँ पहले जैसी स्थितियां नहीं रहीं। 2017 में यूपी विधानसभा चुनाव में भाजपा ने केंद्र की मोदी सरकार के महज तीन साल के कार्यों के सहारे जनता का विश्वास हासिल किया था, लेकिन इस बार yogi आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में सरकार द्वारा हासिल की गई उपलब्धियां सूबे में पार्टी की पुनर्वापसी कराएंगी। छावनी में बदली कान्हा की नगरी, पांच sp, चालीस इंस्पेक्टर और सोलह कंपनीज आरएएफ समेत भारी फोर्स तैनात। यूपी के अयोध्या में विवादित ढांचा गिराए जाने की तिथि 6 दिसंबर से पहले भगवान कृष्ण के धाम मथुरा में पुलिस ने सुरक्षा के कड़े इंतजाम कर लिए। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक गौरव ग्रोवर ने बताया कि कुछ हिंदूवादी संगठन 6 दिसंबर को परंपरा से हटकर कार्यक्रमों के आयोजन की अनुमति मांग रहे थे, लेकिन इसकी इजाजत नहीं दी गई। लेकिन एहतियातन सुरक्षा के पूरे इंतजाम किए गए हैं। रेलवे ने भी मथुरा वृंदावन के बीच चलने वाली रेल बस का आवागमन अगले आदेश तक रोक दिया है। सतीश चंद्र मिश्रा ने किया बड़ा दावा, बोले 2022 में पांचवी बार मुख्यमंत्री बनेंगी mayawati. बसपा के राष्ट्रीय महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा उन्नाव पहुंचे। उन्नाव में राष्ट्रीय महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा ने उन्नाव की आरक्षित सीट मोहान व सफीपुर विधानसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं का सम्मेलन किया। राष्ट्रीय महासचिव ने कार्यकर्ताओं को जीत का मंत्र देते हुए 2022 के चुनाव में पूरी लगन व मेहनत के साथ जुट जाने की अपील की। वहीं कार्यकर्ताओं से बहन mayawati के सरकार में किए गए विकास कार्य व कानून व्यवस्था को घर घर तक पहुंचाने की बात कही। राकेश टिकैत ने सरकार के सामने रखी तीन मांगे, कहा बिना इसके नहीं जाएंगे वापस। तीनों कृषि कानूनों के रद्द होने के बाद भी किसानों का आंदोलन जारी है। केंद्र सरकार चाहती है कि किसान धरना छोड़कर वापस अपने घर चले जाएं। वहीं किसान एमएसपी मुआवजे और अपने ऊपर लगी केस वापस लेने की मांग पर अड़े हैं। संयुक्त किसान मोर्चा ने किसानों की बैठक बुलाई, जिसमें इन सब मुद्दों और किसानों की घर वापसी पर चर्चा होगी। इस बीच भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा कि एमएसपी कानून बनने तक kisan andolan खत्म नहीं होगा। जनधन खाते से निकाल सकते हैं बिना बैलेंस के दस हजार रुपए। आमतौर पर सेविंग बैंक अकाउंट में खाता धारकों को हर माह औसतन न्यूनतम बैलेंस नहीं रखने पर पेनाल्टी देनी पड़ती है। सैलरी अकाउंट के लिए बैंक इसकी बाध्यता नहीं रखते, लेकिन इसके साथ ही कुछ ऐसे खाते भी होते हैं जहां न्यूनतम बैलेंस रखने की अनिवार्यता नहीं होती। इस तरह के खातों में प्रधानमंत्री जनधन योजना भी एक है। जनधन योजना खाते में इसके अलावा भी कई सुविधाएं मिलती हैं। आपको बता दें कि केंद्र सरकार प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत जीरो बैलेंस सेविंग खाता खोलती है। इसमें दुर्घटना बीमा, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी, चेकबुक समेत कई दूसरे लाभ भी मिलते हैं।
पीएफ खाता धारक पा सकते हैं पचास हजार रुपए तक का एडिशनल बोनस। भारत में बड़े पैमाने पर संगठित क्षेत्रों से जुड़े नौकरी पेशा लोगों के पास उनका पीएफ अकाउंट है। हर महीने उनकी सैलरी का कुछ अंश उनके पीएफ अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। पीएफ में जमा पैसे कर्मचारी के भविष्य को सुरक्षित करने का काम करते हैं। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन द्वारा पीएफ खाता धारकों को कई ऐसे फायदे दिए जाते हैं जिनके बारे में हम में से अधिकतर लोगों को नहीं पता होता है। इसी कड़ी में आज हम आपको ईपीएफओ के ऐसे ही एक फायदे के बारे में बताने वाले हैं जिसके बारे में शायद ही आपको जानकारी होगी। कर्मचारी के रिटायर होने पर उसको पचास हजार रुपए तक का एडिशनल बोनस मिलता है। हालांकि इस एडिशनल बोनस को पाने के लिए आपको कुछ सावधानियां बरतने की जरूरत होती है। अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को लेकर सरकार का बड़ा फैसला, जानिए कब से शुरू होंगी इंटरनेशनल फ्लाइट्स। वैश्विक महामारी कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर बढ़ती ग्लोबल चिंता के बीच भारत सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को लेकर बड़ा फैसला किया। दरअसल कई देशों में इस समय कोरोना का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन अपना पैर पसार चुका है। भारत में भी इसके केस की पुष्टि हो चुकी है। इसी बीच सरकार ने 15 दिसंबर से निर्धारित अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को फिर से नहीं शुरू करने का फैसला किया है। एक हफ्ते पहले ही सरकार ने 15 दिसंबर से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को फिर से खोलने की बात कही थी, लेकिन अब वर्तमान हालातों को देखते हुए सरकार ने ये फैसला किया है। पीएफ खाता धारकों को मिलेगा एक लाख रुपए का फायदा। पीएफ खाता धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी है। अब अगर आपको पैसों की जरूरत है तो ईपीएफओ आपको एक लाख रुपए का फायदा मिल सकता है और इस पैसे के लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं। आपको बता दें कि ईपीएफओ की तरफ से नौकरी पेशा लोगों को एडवांस क्लेम के तहत ये पैसे निकालने की सुविधा दी जा रही है। सिर्फ सात सौ बावन रुपए जमा करने पर मिलेगी दस हजार की पेंशन। रिटायरमेंट के बाद सुकून की जिंदगी बिताई जा सके, इसके लिए केंद्र सरकार की तरफ से एक योजना चलाई जा रही है। इसमें मामूली निवेश पर बेहतर रिटर्न मिलता है ताकि बुढ़ापे में आप पैसे के लिए दूसरों के सामने हाथ ना फैलाएं। रिपोर्ट्स के मुताबिक पति पत्नी इस योजना में निवेश करें तो उन्हें साठ वर्ष के बाद दस हजार रुपए पेंशन के तौर पर मिलेंगे। अगर पति पत्नी की उम्र पच्चीस साल या इससे कम है तो दोनों के हर महीने सात सौ बावन रुपए के योगदान पर दस हजार रुपए प्रतिमाह पेंशन लाभ मिलेगा। मिशन पूर्वांचल पर bjp, पीएम मोदी तीन लाख अड़तालीस हजार पांच सौ पांच परिवारों को देंगे नल से जल योजना की सौगात। विधानसभा चुनाव को देखते हुए bjp का मिशन पूर्वांचल शुरू हो गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट जल जीवन मिशन के दूसरे चरण में अब पूर्वांचल में हर घर नल से जल पहुंचाया जाएगा। पूर्वांचल में इस योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र वाराणसी से की गई। जल्दी पीएम मोदी तीन लाख छियालीस हजार पांच सौ पांच परिवारों को नल से जल योजना की सौगात देंगे। एक सप्ताह बाद आने वाली है पीएम किसान की किस्त। देश भर के किसानों के लिए खुशखबरी है। पीएम किसान सम्मान निधि की दसवीं किस्त एक सप्ताह के बाद आने वाली है। ऐसे में कुछ राज्य सरकारों ने इसके लिए तैयारी पूरी कर ली। गौरतलब है कि पीएम किसान योजना की किस्त के भुगतान की शुरुआत राज्य सरकारों के द्वारा ट्रांसफर रिक्वेस्ट साइन करने से होती है। ऐसे में किस्त की तारीख नजदीक आ रही है तो राज्य सरकार इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाने लगी है।
दूसरे दिन का खेल समाप्त, भारत के पास 332 रन की बढ़त, मयंक पुजारा क्रीज पर। भारत और न्यूजीलैंड के बीच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में दूसरा टेस्ट मैच खेला जा रहा है। दूसरे दिन भारत ने पहली पारी में 325 रन बनाए। जवाब में न्यूजीलैंड की टीम महज बासठ रन पर ही ढेर हो गई। दूसरी पारी में भारत का स्कोर उनहत्तर बटे जीरो है और उसकी बढ़त 332 रन की हो गई। मयंक अग्रवाल और चेतेश्वर पुजारा के बीच पहले विकेट के लिए उनहत्तर रनों की साझेदारी हो चुकी है। पीएम आवास योजना में रद्द होगा आपका आवंटन। भारत में एक बहुत बड़ा गरीब और असहाय वर्ग है जिसके सिर पर छत नहीं है। इन्हीं को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने अपनी महत्वाकांक्षी प्रधानमंत्री आवास योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत अब तक लाखों लोगों को अपना घर मिल चुका है। अगर आपने भी पीएम आवास योजना में घर के लिए नामांकन कराया था और आपको घर अलॉट हो गया है तो ये खबर आपके लिए है। जानकारी के लिए बता दें कि प्रधानमंत्री आवास योजना के नियमों में कई बदलाव किए गए हैं। बदले हुए नियम में कहा गया है कि सरकार द्वारा आवंटित मकान में आपको पांच साल तक रहना होगा। यदि आप सरकार की शर्त को पूरा नहीं कर पाते हैं तो पीएम आवास योजना में आपका आवंटन रद्द कर दिया जाएगा। पचानवे हजार रुपए तक बढ़कर आएगी केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी। केंद्रीय कर्मचारियों की एक बार फिर से बल्ले बल्ले हो गई। एक जुलाई से केंद्रीय कर्मचारियों को महंगाई भत्ता और पेंशनर्स के लिए महंगाई राहत 28 परसेंट मिलना पहले ही शुरू हो चुका है। अब केंद्र सरकार ने कर्मचारियों को एक और खुशखबरी देते हुए डीए को 28 परसेंट से 3 परसेंट बढ़ाकर 31 परसेंट कर दिया। आइए जानते हैं कि अब 31 परसेंट डीए होने के बाद सैलरी कितनी बढ़ोतरी हो रही है। केंद्र सरकार ने कर्मचारियों के डीए में फिर से तीन परसेंट का इजाफा किया है। अब केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशनर्स को 31 परसेंट की दर से डीए और डीआर का पेमेंट किया जाएगा। हम रोज ऐसे ही न्यूज लाते रहेंगे। यदि आपने अभी तक Clean News UP को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि लेटेस्ट अपडेट मिस ना हो।